हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा 7 गणित की प्रश्नावली 12.2 में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रश्न संख्या 1 हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, तो आइए प्रश्न संख्या 2 से शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 2 है जोड़िए। यहाँ पर हमें 10 पार्ट दिए हुए हैं, हमें उन प्रत्येक को एक एक करके हल करना, इनको जोड़ना है। तो आइए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट पार्ट बच्चों, तीन एम एन घटा पाँच एम एन, आठ एम एन और घटा के चार एम एन, चार पद इनको हमें जोड़ना है। तो आइए शुरू करते हैं इसको। तीन एम एन और आठ एम एन ये दोनों हमारे पास हैं जमा के, ये हो जाएंगे हमारे पास ग्यारह एम एन। फिर च-, ये घटा के चार एम एन और घटा के पाँच एम एन, यानी दोनों घटा के हैं, ये हमारे पास हो जाएंगे घटा के नौ एम एन। अब ग्यारह एम एन जमा है और नौ एम एन घटा है, घटेंगे ग्यारह में से नौ गया दो, तो दो एम एन, यही हमारा आंसर हो जाएगा। सेकंड पार्ट में हमें तीन व्यंजक दिए हुए हैं, इनका हमें जोड़ करना है। पहला है टी घटा आठ टी जेड, दूसरा है टी, सॉरी तीन टी जेड घटा जेड और तीसरा है जेड घटा टी। इन तीनों को हमें जोड़ना है। तो बच्चों पहले देखो यहाँ पर टी और घटा का टी, ये तो यहीं कट जाएगा। फिर हमारे पास है जमा का जेड घटा का जेड, ये भी कट जाएगा। बचेगा हमारे पास घटा के आठ टी जेड और जमा के तीन टी जेड, ये घटा का ये जमा का घटेगा, बचेगा घटा के आठ टी जेड, यही हमारा आंसर होगा। तीसरा पार्ट है इसका, घटा के सात एम एन जमा पाँच, बारह एम एन जमा दो, नौ एम एन घटा आठ, घटा दो एम एन घटा तीन। ये हमारे पास चार बीजीय व्यंजक हैं, इनको हमें जोड़ना है। सात घटा के सात एम एन जमा पाँच जमा बारह एम एन जमा दो जमा नौ एम एन घटा आठ घटा दो एम एन घटा के तीन, सबको हमने जोड़ लिया। अब यहाँ पर देखो बच्चों, एम एन हमारे पास घटा वाले हैं सात एम एन और दो एम एन, यानी घटा के नौ एम एन, जमा वाले हैं बारह और नौ, इक्कीस एम एन। अब हमारे पास अचर राशि है पाँच और दो सात, जमा के सात, घटा के आठ और घटा के तीन, घटा के ग्यारह, ये हो जाएगा। इसको हल करेंगे, नौ एम एन घटा का, इक्कीस एम एन जमा का घटेगा, ये बच जाएगा हमारे पास बारह एम एन, सात जमा का ग्यारह घटा का, घट जाएगा घटा के चार, ये हमारा आंसर होगा। चौथे पार्ट में तीन पद दे रखे हैं, हमें तीन व्यंजक दे रखे हैं, इनको जोड़ना है। ए जमा बी घटा तीन में जोड़ेंगे बी घटा ए जमा तीन, और ये तीसरा हमारे पास व्यंजक है ए घटा बी जमा तीन। बच्चों यहाँ पर देखो, पहले तो ये ए जमा का है, ये ए घटा का है, कट जाएगा। फिर ये तीन घटा का है, तीन जमा का है, बी यहाँ जमा है, यहाँ घटा है, कट जाएगा, जीरो आएगा। हमारे पास बचेगा ए और बी, ए जमा बी जमा तीन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। फिफ्थ पार्ट है, एक व्यंजक हमारे पास ये है, दूसरा ये और तीसरा ये, तीनों को हमें जोड़ना है, तो तीनों को मैंने जोड़ दिया है। अब यहाँ पर देखिए एक्स वाले देखते हैं पहले, चौदह एक्स सात इकट्ठा कर लेते हैं इनको पहले, चौदह एक्स घटा सात एक्स, उसके बाद कोई नहीं है। फिर वाई वाले दस वाई घटा के दस वाई, इसके बाद एक्स वाई बारह एक्स वाई, एक्स वाई वाले पर देखते हैं हम, आठ एक्स वाई चार एक्स वाई, उसके बाद अचर संख्याएं घटा का तेरह जमा के अठारह, ये हो जाएगा। इसको आगे सॉल्व करेंगे, चौदह एक्स में से गए सात एक्स जमा के सात एक्स, दस वाई जमा दस वाई घटा जीरो, बारह एक्स वाई घटा का है, आठ एक्स वाई और चार एक्स वाई जमा के हैं, आठ एक्स वाई और चार एक्स वाई हो जाएगा बारह एक्स वाई जमा का, और ये घटा का बारह एक्स वाई जमा बारह एक्स वाई, ये घटा बारह एक्स वाई कट जाएगा। फिर हमारे पास है घटा के तेरह जमा के अठारह, ये बचेंगे जमा के पाँच, अठारह में से तेरह गए पाँच, तो हमारे पास आ जाएगा सात एक्स जमा पाँच, ये हमारा आंसर होगा। सिक्स्थ पार्ट है, तीन व्यंजक हमारे पास है, इन तीनों को जोड़ना है, ये प्लस कर दिया मैंने। अब देखिए यहाँ पर पहले हम लेते हैं एम चर वाले, पाँच एम घटा चार एम जमा दो एम, फिर एन वाले घटा सात एन जमा तीन एन, इसके बाद हम लेते हैं एम एन, वो हमारे पास सिर्फ एक ही है, तीन एम एन। उसके बाद अचल राशि दो और घटा के पाँच, ये हो जाएगी। गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कोई नहीं बचा। एक बार काउंट करके आप देख सकते हैं। पाँच एम घटा चार एम घट जाएगा एक एम, सॉरी एक एम, पाँच एम घटा चार एम, एक एम जमा दो एम, तीन एम हो जाएगा। ये ये हमारे पास आएगा तीन एम, क्यों पाँच एम और दो एम जमा के सात, सात में से गया चार, तीन एम घटा सात एन जमा तीन एन, सात एन घटा का तीन एन जमा का घट जाएगा, बचेगा माइनस के चार एन, क्योंकि ये है इसका निशान माइनस का है, घटा तीन एम एन, फिर दो जमा का पाँच घटा का घटेगा, बचेगा तीन, लेकिन घटा का, क्यों? क्योंकि पाँच का निशान क्या है, घटा, तो घटा के तीन, ये आंसर हो जाएगा। सातवां पार्ट है बच्चों, सेवन्थ पार्ट है, इन चारों को हमें जोड़ना है। ये घटा का है तो यहाँ जमा का निशान लगाएंगे तो घटा ही आएगा, यहाँ पे इसको जोड़ेंगे तो घटा ही आएगा। ये यहाँ पर निशान मैं जमा का लगा देता हूँ, क्योंकि जमा और घटा साथ साथ हैं तो उनमें से हम घटा लेके चलते हैं। तो यहाँ पर इनको जोड़ना है हमें। तो यहाँ पर देखो बच्चों, चार एक्स की दो वाई, इसके बाद है पाँच एक्स की दो वाई, दोनों जमा है तो ये हो जाएगा चार और पाँच नौ एक्स की दो वाई। इसके बाद फिर घटा के तीन एक्स वाई की दो, घटा के पाँच एक्स वाई की दो, दोनों समान है, एक्स वाई की दो एक्स वाई की दो वाले, घटा के आठ एक्स वाई की दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। आठवां पार्ट है तीन पी की दो क्यू की दो घटा चार पी क्यू जमा पाँच, इसमें जोड़ना है इसको, घटा के दस पी की दो क्यू की दो, और तीसरा हमारे पास है पंद्रह जमा नौ पी क्यू जमा सात पी की दो क्यू की दो। तो यहाँ पर मैंने जमा का निशान लगा लिया क्योंकि तीनों को हमें जोड़ना है। यहाँ पर हम जमा का निशान लेंगे, फिर घटा है तो घटा ही आएगा। बच्चों अगर मान लो जमा और घटा ऐसे है तो यहाँ पर हम इसको घटा ही लेके चलते हैं। जैसे मान लो पाँच जमा घटा के छः, तो इसको हम लिख सकते हैं पाँच घटा छः, इसको हम हटा देते हैं, घटा आ जाएगा। तो यहाँ पर भी ये घटा में इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर घटा ही आएगा। एक पद ये है, एक व्यंजक, एक बीजीय व्यंजक ये है, एक ये है और एक ये है, तीन बीजीय व्यंजक हमारे पास, एक ये, एक ये और एक ये, इन तीनों को हमें जोड़ना है।
तो आइए इसको हल करते हैं। तीन पी की दो क्यू की दो इकट्ठे कर लेते हैं इनको। तीन पी की दो क्यू की दो घटा दस पी की दो क्यू की दो जमा सात पी की दो क्यू की दो। हमने पी की दो क्यू की दो वाले पदों को इकट्ठा कर लिया है। अब इसके बाद पी के वाले पद ले लेते हैं। घटा चार पी क्यू, फिर है हमारे पास नौ जमा के नौ पी क्यू, फिर अचर राशि हमारे पास है पाँच और पंद्रह, पाँच जमा पंद्रह, इसको इकट्ठा कर लेते हैं बीस। ये हमारे पास हो जाएगा, ये जमा का ये घटा का, घटा के बचेगा सात पी की दो क्यू की दो। फिर हमारे पास ये भी एक और है अभी सात पी की दो क्यू की दो, ये जमा का है। फिर नौ पी क्यू जमा का, चार पी क्यू घटा का, जमा के पाँच पी क्यू बचेगा हमारे पास, जमा के बीस, ये माइनस ये प्लस जीरो, पाँच पी क्यू जमा बीस, यही हमारा आंसर होगा। नौवां पार्ट है ए बी घटा चार ए, चार बी घटा ए बी, चार ए घटा चार बी, तीन व्यंजक हमारे पास हैं यहाँ पर, इनको हमें जोड़ना है इस तरह से। अब देखो बच्चों यहाँ पर A B plus A B minus cut जाएगा, चार ए घटा चार ए जमा कट जाएगा, चार बी जमा चार बी घटा कट जाएगा, हमारे पास आएगा सिर्फ जीरो। बहुत ही सिंपल सवाल है। इसका लास्ट पार्ट है x square minus y square minus एक, इसमें हमें जोड़ना है वाई स्क्वेयर घटा एक घटा एक्स स्क्वेयर, और तीसरा हमारे पास है जोड़ना हमें एक घटा एक्स की दो घटा वाई की दो। अब बच्चों यहाँ पर देखो हम इकट्ठा कर लेते हैं, एक्स की दो, एक ये है, एक ये है और एक ये है, फिर वाई की दो, वाई की दो एक हमारे पास यहाँ पर है, एक प्लस का यहाँ पर है, एक माइनस का यहाँ पर है, फिर अचर घटा एक घटा एक जमा एक, ये कट जाएगा जीरो। ये हमारे पास प्लस का है, सॉरी एक्स की दो है हमारे पास, ये नहीं कटेगा, ये कटेगा नहीं, ये कटेगा, वाई की दो माइनस वाई की दो प्लस, हमारे पास यहाँ बचेगा घटा के एक्स की दो, ये कटेगा नहीं क्योंकि यहाँ पर ये अकेला, ये दोनों काट दिए हमने, ये बचेगा घटा के एक्स की दो घटा के वाई की दो। अब यहाँ पर देखो घटा एक जमा एक कट जाएगा, घटा के एक बचेगा।
ये हमारा आंसर होगा। थोड़ा और सिंपल करना चाहो तो यहाँ माइनस कॉमन ले लेंगे हम बाहर, अंदर हमारे पास बच जाएगा x की दो जमा y की दो जमा एक, बाहर माइनस लेने पर तीनों के माइनस बाहर आ जाएंगे, अंदर तीनों प्लस के हो जाएंगे, तो ये हमारा आंसर होगा।